जय श्री राम, जय हनुमान। आज की बालकांड कथा कुछ इस प्रकार है। जगु जान सन मुख जन्म कर्म प्रताप पुरुषारथ महा। तही है तुम्हें व्रस केत सुत कर चरित संक्षेपहि कहा। यह उमा शंभु विबाहु जे नर नार कहीं जे गावही। कल्याण काज विवाह मंगल सर्वदा सुख पाही। षडानन स्वामी कार्तिक के जन्म, कर्म, प्रताप और महान पुरुषार्थ को सारा जगत ही जानता है। इसीलिए मैंने वृषकेतु शिव जी के पुत्र का चरित्र संक्षेप से कहा है। शिव पार्वती जी के विवाह की इस कथा को जो भी स्त्री पुरुष कहेंगे और गाएँगे, वे कल्याण के कार्यों और विवाह आदि मंगल कार्यों में सुख पावेंगे। चरत सिंधु गिरिजा रमन, वेद न पावही पारु, बरने तुलसी दास किम, अति मंद मंद गवारू। गिरजापति महादेव जी का चरित्र समुद्र के समान अपार है, उसका वेद भी पार नहीं पाते, तब अत्यंत मंद बुद्धि गवार तुलसीदास उसका वर्णन कैसे कर सकता है? शंभु चरित सुनि सरस सुहावा, भरद्वाज मुनि अति सुख पावा। बहु लाल सा कथा बाढ़ी, नय नहीं नीर रोमावली ठाड़ी। शिव जी के रसीले और सुहावने चरित्र को सुनकर मुनि भरद्वाज जी ने बहुत ही ज़्यादा सुख माना। कथा सुनने की उनकी लालसा बहुत ही बढ़ती गई। नेत्रों में जल भराया और रोमावली खड़ी हो गई। प्रेम भी बस मुख आव न बानी, दशा देख हर से मुनि ज्ञानी। अहो धन्य तव जन्म मुनीसा, तुम ही प्राण सम प्रिय गौरी सा। वे प्रेम में मुग्ध हो गए, मुख से वाणी नहीं निकलती। उनकी यह दशा देखकर ज्ञानी मुनि याज्ञवल्क्य जी बहुत ही प्रसन्न हुए और उन्होंने कहा, हे मुनीश, आहा, तुम्हारा जन्म ही धन्य है। तुमको गौरीपति शिव जी प्राणों के समान प्रिय हैं। शिव पद कमल जिनहि रति नाही, राम ही ते सपनहु न सोहाई। बिनु छल विश्वनाथ पद ने हूँ, राम भगत लक्षण है हूँ। शिव जी के चरण कमलों में जिनकी प्रीत नहीं है, वे श्री रामचंद्र जी को स्वप्न में भी अच्छे नहीं लगते। विश्वनाथ श्री शिव जी के चरणों में निष्कपट विशुद्ध प्रेम होना यही राम भक्त का लक्षण है। शिव सम को रघुपति व्रत धारी, बिनु अद तजी सती अस नारी। पनु कर रघुपति भगति दिखाई, को शिव सम राम ही प्रिय भाई।
शिव जी के समान श्री रघुनाथ जी की भक्ति का व्रत धारण करने वाला कौन है, जिन्होंने बिना ही पाप के सती जैसी स्त्री को त्याग दिया और प्रतिज्ञा करके श्री रघुनाथ जी की भक्ति को दिखा दिया। हे भाई, श्री रामचंद्र जी को शिव के समान कौन प्यारा है? प्रथम ही मैं कही शिव चरित, बूझा मरम तुम्हार। सुच सेवक तुम राम के, रहित समस्त विकार। मैंने पहले ही शिव जी का चरित्र कहकर तुम्हारा भेद समझ लिया। तुम श्री रामचंद्र जी के पवित्र सेवक हो और समस्त दोषों से रहित हो। मैं जाना तुम्हारे गुण शीला, कहूँ सुनहु अब रघुपति लीला। सुन मुनि आजु समागम तोरे, कहीं न जाई जस सुख मन मोरे। मैंने तुम्हारा गुण और सील जान लिया, अब मैं श्री रघुनाथ जी की लीला कहता हूँ। सुनो, हे मुनि सुनो, आज तुम्हारे मिलने से मेरे मन में जो आनंद हुआ है वह कहा नहीं जा सकता। जय श्री राम, जय हनुमान। आज की बालकांड कथा में बस इतना ही। हर हर महादेव।